Hello friends, welcome my YouTube channel moomal classes. आज का जो हमारा टॉपिक है वो है ऑक्सीजन गैस। आज हम ऑक्सीजन गैस के बारे में चर्चा करेंगे इस वीडियो के अंदर। इससे पहले हमने कार्बन मोनोऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड गैस के बारे में भी वीडियो बना के डाला है, तो वो आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगा, उनको भी आप देख सकते हो। काफ़ी इंपॉर्टेंट उनमें फैक्ट डाले गए हैं। आज हम कुछ O2 से जुड़े हुए महत्वपूर्ण फैक्ट जो एग्जाम में पूछे जाते हैं उनके बारे में चर्चा करेंगे। तो चलो चलो शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो पहला जो हमारा बिंदु है वो रहेगा कि ऑक्सीजन की जो खोज है वो सर्वप्रथम सीले नामक वैज्ञानिक ने सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी में की थी। दूसरा बिंदु रहेगा हमारा कि ऑक्सीजन जो गैस होती है वो एक रंगहीन और गंधहीन गैस होती है, यानी O2 का न तो कोई रंग होता है न ही कोई गंध होती है। नेक्स्ट हमारा बिंदु है कि ऑक्सीजन वायु से कुछ भारी गैस होती है। ऑक्सीजन जो होती है वो वायु से थोड़ी सी भारी होती है, वायु थोड़ी सी क्या होती है, हल्की होती है। नेक्स्ट है कि ऑक्सीजन को अगर आप ठंडा करोगे तो ये नीले रंग के द्रव्य में परिवर्तित हो जाती है। अगर इसको हम लिक्विड फॉर्म में लाना चाहते हैं, आपको पता ही है O2 जो है वो एक गैस है और साथ में एक क्या है, अधातु है, यानी नॉन मेटल है। तो ये गैसीय रूप में रहती है लगभग, लेकिन इसको आप लिक्विड फॉर्म में लाओगे, इसको ठंडा करोगे, द्रवित करोगे तो एक नीले रंग के द्रव्य में ये क्या हो जाएगी, परिवर्तित हो जाएगी, नीला नीला रंग का एक लिक्विड बनेगा। यह आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है, ऑक्सीजन गैस स्वयं नहीं जलती है, खुद नहीं जलती है परंतु जलाने में सहायक है। वेरी इंपॉर्टेंट लाइन है ये, खुद नहीं जलती है लेकिन जलाने में सहायक है। किसी भी ईंधन को अगर आपको जलाना है तो ऑक्सीजन चाहिए ही चाहिए, विदाउट ऑक्सीजन नहीं जलेगा कोई भी ईंधन। और जब ऑक्सीजन किसी के साथ जुड़ता है तो क्या बनता है, आपको पता ही होगा, ऑक्साइड बनता है। क्या बनता है, ऑक्साइड बनता है। जैसे फॉर एग्जांपल हमने मैग्नीशियम के फीते को जलाया, किसकी उपस्थिति में जलेगा, O2 की उपस्थिति में, यानी ये जलाने में सहायक है, तो यह मैग्नीशियम ऑक्साइड बन गया, यानी ऑक्सीजन जब जुड़ जाता है तो ऑक्साइड बनता है। तो ऑक्सीजन गैस स्वयं नहीं जलती है परंतु जलाने में सहायक है। ये कंसेप्ट काम करता है आग बुझाने में। जैसे मान लो कोई ईंधन है और वो भभक रहा है, जल रहा है, तो इसके क्या करेंगे हम, O2 का जो संपर्क है ना वो हमको तोड़ना होगा। अगर ये संपर्क हमने तोड़ दिया तो ईंधन जो जल रहा है वो बुझ जाएगा। इसीलिए जो अग्निशामक यंत्र होता है उसमें क्या है, सी ओ टू निकलती है और वो सी ओ टू इस ईंधन को चारों ओर से ढक लेती है, कंबल की तरह उसको ढक लेती है, जिससे O2 का संपर्क टूट जाता है और आग बुझ जाती है। तो आग बुझाने के पीछे यही वर्क मतलब यही इफेक्ट काम करता है कि O2 का संपर्क तोड़ दो। तो किसी भी चीज़ को जलाना है तो ऑक्सीजन का होना वहाँ बहुत ज़रूरी है, तो ये जलाने में सहायक होती है। इसी प्रकार हमारा भोजन जो होता है, जिसे ग्लूकोज होता है सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स, इसका भी जब ऑक्सीकरण किया जाता है तब ये सी ओ टू प्लस जल प्लस ऊर्जा के रूप में टूटता है। तो भोजन का भी ऑक्सीकरण होता है, यानी ऑक्सीजन जाके वहाँ जुड़ती है तो उनको सी ओ टू जल में तोड़ती है तो ही हमको ऊर्जा मिलती है, अन्यथा ये पॉसिबल नहीं है। तो भोजन का भी ऑक्सीकरण ही होता है। नेक्स्ट है ऑक्सीजन की प्रकृति। इसकी जो नेचर है वो अनुचुंबकीय होती है, यानी जो एलिमेंट होते हैं उनको तीन भागों में बांटा गया है, प्रतिचुंबकीय, लोहा चुंबकीय, अनुचुंबकीय। तो ये होता है अनुचुंबकीय प्रकृति का। नेक्स्ट है ऑक्सीजन का जो अणु है वो द्विपरमाणुक होता है। आपको पता ही है O2 का हम फॉर्मूला, जो ऑक्सीजन का फॉर्मूला वो लिखते हैं O2, यानी दो परमाणु होते हैं इसमें, O plus O equal to बन जाता है O2। तो ये द्विपरमाणुक होती है, दो परमाणु होते हैं इसमें, एक ये हो गया, एक ये हो गया, इस प्रकार दो परमाणु यहाँ बन जाते हैं। तो यह धातुएँ लगभग द्विपरमाणुक ही होती है और ये <clears throat> आणविक रूप में पाई जाती है। इन दो परमाणु मिलकर क्या बन जाता है, अणु, इसलिए आणविक रूप में पाई जाती है ऑक्सीजन। नेक्स्ट है ऑक्सीजन को प्राण वायु कहते हैं। यह है life air, life air प्राण वायु कहते हैं, क्योंकि इसी की वजह से हम जिंदा है। ये हमारे श्वसन में काम आती है, भोजन के ऑक्सीकरण में काम आती है, चीज़ों को जलाने में काम आती है। तो अगर ये नहीं है तो हमारा दम घुटने से मृत्यु हो जाएगी, इसलिए इसको कहते हैं प्राण वायु, life air, very इंपॉर्टेंट। अगला है वायु में O2 की जो मात्रा है वो लगभग, जिसका मतलब वायु, वायु में इसका जो आयतन है वो मात्रा है वो लगभग 21% होती है, 20 पॉइंट समथिंग होती है, यानी लगभग 21% होती है। ये आपको सभी को पता भी होगा और ध्यान भी रखना है, पूछ लेते हैं। नेक्स्ट है ऑक्सीजन संयुक्त अवस्था में जल में पाई जाती है। जल का फॉर्मूला होता है एच टू ओ। तो यहाँ जो ऑक्सीजन है वो संयुक्त अवस्था में पाई जाती है, लगभग यहाँ अट्ठासी परसेंट इसका आयतन रहता है, तो ये संयुक्त अवस्था में जल में पाई जाती है। नेक्स्ट है अगर इसको बनाना है तो कैसे बनाओगे।
तो O2 को बनाने के लिए प्रयोगशाला में पोटेशियम क्लोरेट यानी के सी एल ओ थ्री और एम एन ओ टू यानी मैग्नीज डाइऑक्साइड उत्प्रेरक की उपस्थिति में तीन सौ पचहत्तर डिग्री सेल्सियस पर गर्म करेंगे तो ऑक्सीजन का निर्माण हो जाएगा। पोटेशियम क्लोरेट यानी के सी एल ओ थ्री, इसको हम गर्म करेंगे मैग्नीज डाइऑक्साइड एम एन ओ टू, ये उत्प्रेरक है, और टेम्परेचर रखेंगे तीन सौ पचहत्तर डिग्री सेल्सियस, तो ये पोटेशियम क्लोराइड और O2 में टूट जाएगा। इस प्रकार यहाँ O2 का क्या हो जाएगा, निर्माण हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा बिंदु है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। कृत्रिम श्वसन जो दिया जाता है उसमें सिर्फ ऑक्सीजन नहीं होती है, वो दो गैसों का मिश्रण होता है। तो वो गैसें कौन कौन सी है, तो एक तो होती है हीलियम यानी आपकी एच ई, और एक होती है ऑक्सीजन यानी O two. तो इन दोनों का मिश्रण जो है वो काम में आता है किसमें, कृत्रिम श्वसन में। वेरी इंपॉर्टेंट लाइन है, इसको आप ध्यान रखेंगे, एग्जाम में कई बार इसको पूछा जाता है, कृत्रिम श्वसन में कौन सी गैसों का मिश्रण होता है, तो हीलियम और ऑक्सीजन का। नेक्स्ट है ऑक्सीजन का उपयोग जो है ऑक्सी हाइड्रोजन और ऑक्सी एसिटिलीन जो ज्वाला है उत्पन्न करने में होता है। तो ऑक्सी हाइड्रोजन और ऑक्सी एसिटिलीन ज्वाला जो है वो O2 के द्वारा ही बनाई जाती है। अगला जो उपयोग है वो है कि जो द्रवित हमारी ऑक्सीजन होती है ना, द्रवित फॉर्म में उसको जब लिया जाता है लिक्विड फॉर्म में, तो द्रवित ऑक्सीजन का उपयोग रॉकेट ईंधन के रूप में होता है। तो रॉकेट में ईंधन के रूप में द्रवित O2 यूज होती है। नेक्स्ट है ऑक्सीजन के तीन समस्थानिक होते हैं। ऑक्सीजन के कितने समस्थानिक होते हैं, तीन। समस्थानिक समान स्थान यानी जिनका परमाणु क्रमांक समान होता है लेकिन द्रव्यमान संख्या अलग-अलग होती है, उन्हें समस्थानिक कहते हैं। तो ऑक्सीजन के तीन समस्थानिक होते हैं, एक होता है ओ एट सिक्सटीन, एक होता है ओ एट सेवनटीन और एक होता है ओ एट आपका एटीन, सोलह सत्रह अठारह। तो परमाणु क्रमांक देखो सभी का क्या है, समान है, आठ आठ आठ, यानी प्रोटॉन के नम प्रोटॉन जो है वो बराबर सभी में कितने हैं, कितने हैं, आठ आठ है। और जो न्यूट्रॉन है वो यहाँ चेंज हो गए हैं, तो यहाँ आठ प्रोटॉन, इसमें आठ प्रोटॉन और आठ न्यूट्रॉन है, तो द्रव्यमान हो गया सोलह। इसमें आठ प्रोटॉन <clears throat> और नौ न्यूट्रॉन है, तो ये हो गया आठ नौ सत्रह। और यहाँ आठ प्रोटॉन और दस न्यूट्रॉन है, तो ये हो गया अट्ठारह। तो इसके तीन समस्थानिक पाए जाते हैं। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट बिंदु है, ध्यान रखना है। ओ सिक्सटीन, ओ सेवनटीन और ओ एटीन। और लास्ट जो हमारा बिंदु, लास्ट नहीं है, अगला बिंदु है हमारा कि मानव के जो शरीर है उसमें अगर आपको पूछ ले कि कौन सा तत्व सर्वाधिक होता है, तो मानव शरीर में सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाला तत्व कौन सा होता है? ऑक्सीजन ही होता है। सबसे ज़्यादा मात्रा में O2 पाई जाती है आपके शरीर के अंदर, मानव शरीर। नेक्स्ट है, वायुमंडल में समस्त ऑक्सीजन हरे पौधों द्वारा प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया के द्वारा उत्पन्न होती है। जब पेड़ पौधे फोटोसिंथेसिस करते हैं, प्रकाश संश्लेषण करते हैं, तो वो क्या करते हैं, वायुमंडलीय सी ओ टू और जल और प्रकाश और क्लोरोफिल की मदद से अपना भोजन बनाते हैं। उसी दौरान कौन सी गैस बनती है? ऑक्सीजन। तो प्रकृति में वायुमंडल में इसका आने का एक ही जरिया होता है, फोटोसिंथेसिस यानी प्रकाश संश्लेषण के द्वारा ये क्या होता है, वायुमंडल में शामिल होती है। नेक्स्ट है, यदि पृथ्वी की सारी वनस्पति नष्ट हो जाए तो सभी जीव जंतु ऑक्सीजन के अभाव में मर जाएंगे, क्योंकि वनस्पति नहीं तो <clears throat> photosynthesis नहीं, और फोटोसिंथेसिस नहीं तो ऑक्सीजन नहीं, और ऑक्सीजन के अभाव में सारी के सारे जो सजीव है वो नष्ट हो जाएंगे। तो ये था आज का हमारा वीडियो। अगर अच्छा लगा है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें। हमारा चैनल आपको पता ही होगा, moomal classes को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।